दोस्तों, इस वीडियो में आज मैं बात करने वाला हूं ईयरबड्स, नेक बैंड और महंगे वाले हेडफोन्स या तार वाले कौन से इस्तेमाल करें, कौन से बेटर आपको वैल्यू फॉर मनी देते हैं, इसके बारे में बात करने वाले हैं। सबसे पहले इनको आउट कर देते हैं। ये जो बल्कि होते हैं ओवर द ईयर ये वाले हेडफोन, लोग कई इन्हें पसंद करते हैं, उनके लिए स्टाइल स्टेटमेंट होता है ये, बट बल्कि होते हैं और अच्छे क्वालिटी के चाहिए तो काफ़ी महंगे आते हैं और आजकल इतने ज़्यादा पॉपुलर ये हैं भी नहीं, तो इनका आउट कर देते हैं। अभी जो दो चीज़ें सबसे ज़्यादा पॉपुलर हैं वो है ईयरबड्स। आप देख सकते हैं चार हैं, मैंने खुद अपने पैसों से खरीदे हैं, कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, अलग अलग कंपनी के हैं, oneplus, redmi, boat and ये लोकल चाइनीज़ है। दिखने में ये apple जैसा दिखता है बट ये apple का है नहीं। ये प्राइस के हिसाब से देखते हैं 2000 कुछ का है oneplus का, ये पंद्रह सौ सोलह सौ का है ये redmi का, और उसके बाद boat का है हज़ार रुपये कुछ का, और ये छः सौ रुपये का लोकल वाला है, राइट। यहाँ पर दो नेक बैंड भी हैं, ये noise का है, थोड़ा प्रीमियम क्वालिटी का है, और ये oneplus का है जो कि कुछ थोड़ा प्रीमियम क्वालिटी का है। तो बात करने वाले हैं इनके बारे में। देखो सबके एडवांटेज और डिसएडवांटेज हैं। अब ये बर्ड्स की बात करें तो भाई बहुत स्टाइलिश दिखते हैं, तार का झंझट नहीं है, आराम से कान में लगाओ चलते रहो और बिल्कुल भी कोई झंझट वगैरह है नहीं, बहुत कूल लगते हैं। बट इनकी डाउन साइड ये भी है कि भाई इनकी बैटरी लाइफ इतनी नहीं होती। इनके नॉर्मली आप केस के साथ आते हैं ये, तो अगर केस में थोड़ा इस्तेमाल करके केस में डाल दिया तो वापस चार्ज हो जाते हैं, अच्छी बैटरी दे देते हैं। बट अगर आपको हमेशा लगा के रखने हैं काफी लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम के लिए, तो शायद बर्ड्स आपके लिए एक अच्छी चॉइस नहीं हो सकती। तब आपको लेना चाहिए नेक बैंड, राइट। तो बैटरी के हिसाब से देखें तो नेक बैंड जीत जाता है, क्योंकि नेक बैंड में अभी मैंने ये oneplus का खरीदा है और ये noise का भी है, और नॉर्मली जितने भी नेक बैंड आते हैं उनमें आपको 12 घंटे तक की, 8 घंटे तक की बैटरी लाइफ मिलती ही मिलती है। और ये मैंने खरीदा है, इसमें 17 घंटे की बैटरी लाइफ है। कैन यू इमेजिन, एक बार चार्ज करो, पूरा चार्ज करो और 17 घंटे आप इससे गाने सुन सकते हो, जो कि बहुत बड़ी बात है। लेकिन बर्ड्स में ऐसा नहीं मिलता। बर्ड्स में 3 घंटा, ज़्यादा से ज़्यादा 4 घंटा, 3 घंटा, 2 घंटा ऐसे केस के अलग निकाल कर केस में डाल दोगे तो फिर वो चार्ज हो जाता है। बट अगर कंटिन्यूसली अगर आपको सुनना है तो आपके लिए नेक बैंड अच्छा हो सकता है। ईयरबड्स में क्या होता है, खोने की वो होती है, कहीं गिर गया यार एक तो फिर खराब हो गया फिर आपका पेयर, राइट। लेकिन नेक बैंड में नहीं होता, ये नेक पे लगा होता है, आराम से आप कुछ भी ऐसे करो गिरेगा नहीं। इसमें मैग्नेटिक कंट्रोल होते हैं, जैसे ये मैग्नेट अगर ये हटा दो तो ये कनेक्ट हो जाते हैं, डिस्कनेक्ट हो जाते हैं। हालांकि ये केस में भी होते हैं, जैसे आप इनको अगर उठा लो, आप इनको ऐसे कर दो ऐसे कर दो तो ये कनेक्ट हो जाते हैं। आजकल तो कनेक्टिविटी के बहुत अच्छे अच्छे ऑप्शन आ रहे हैं, राइट। साउंड क्वालिटी की बात करें तो यहां पर भी नेक बैंड जीत जाता है। जी हाँ, क्योंकि मैंने ये प्रॉब्लम नोटिस की है, आई आई डोंट नो आपने की होगी नहीं की होगी, मुझे इस बारे में पता नहीं वैसे, बट uh, ये जो होते हैं ना कभी कभी डिस्कनेक्ट हो जाते हैं। जैसे हम गेम खेल रहे हैं या कोई मूवी देख रहे हैं तो ये काफ़ी प्रॉब्लम करते हैं, डिस्कनेक्ट हो जाते हैं, इनके रेंज भी इतने ज़्यादा नहीं होते। जबकि नेक बैंड के रेंज बहुत अच्छे होते हैं, मतलब ब्लूटूथ का रेंज काफ़ी अच्छा होता है और ये डिस्कनेक्ट नॉर्मली नहीं होते और प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करते। साउंड क्वालिटी इनकी ज़्यादा बेटर देखी गई है, कम पैसों में भी या नॉर्मल पैसों में भी अगर आप देखें तो इनकी साउंड क्वालिटी बेटर होती है। गेमिंग की बात करें, दोनों में से गेमिंग में कौन से अच्छे होते हैं, नेक बैंड अच्छे होते हैं गेमिंग के लिए या ईयरबड्स? गाइज ये दोनों ही अच्छे नहीं होते गेमिंग के लिए, क्योंकि इसमें ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी है, या तो 4.2 या तो ब्लूटूथ 5 अगर आप लेटेस्ट ले रहे हो, उन सब में लेटेंसी होती है। और उसका कारण यह है कि ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी काम ही ऐसे करती है।
जब जो साउंड निकलती है ना आप, आपके फ़ोन से आपके नेक बैंड पर या आपके बड्स पर, तो वो रॉ नहीं जाती है, वो कंप्रेस होती है। और तो कंप्रेस करने के लिए प्रोसेस लगता है और उसके लिए टाइम लगता है। सो टेक्निकली देखा जाए तो इसकी लेटेंसी को आप जीरो या बहुत कम नहीं कर सकते हो, क्योंकि प्रोसेसिंग में भी टाइम लगेगा, क्योंकि यहाँ पर रॉ वॉइस नहीं जा रही है, रॉ रॉ म्यूजिक नहीं जा रहा है, राइट। तो थोड़ा थोड़ी लेटेंसी तो रहेगी। अगर आपको लेटेंसी बिल्कुल लाइक लाइक ऑलमोस्ट सब खत्म करनी है तो आप तार वाला इस्तेमाल करो। वायर्ड सबसे बेस्ट है अगर आपको लेटेंसी कम है और आप मल्टीप्लेयर गेम या पबजी जैसा ये जो गेम जो भी खेल रहे हो, राइट। लेकिन फिर भी अगर आप ये चाहते हो कि भाई आपको थोड़ा बहुत लेटेंसी चल जाएगी, तो आप ब्लूटूथ 5 टेक्नोलॉजी वाले ईयरबड्स या तो अपने नेक बैंड को सेलेक्ट करें, तो उसमें आपको थोड़ी कम लेटेंसी मिलेगी, राइट। अर्गोनॉमिक्स के बारे में बात करें, ज़्यादा देर तक पहनने की बात करें, तो भाई उसमें भी नेक बैंड जीत जाता है, क्योंकि आपको जब इस नहीं करना तो आप इसे हटा दो, वो लटके रहते हैं एकदम लॉकेट जैसे बन जाते हैं। बट इसमें क्या है कि आपको ज़्यादा देर लगा के रखोगे और केस में डालोगे तो फिर वो, अब ये टोटली डिपेंड करता है। देखो कई लोग क्या है पॉकेट में ये लेके ज़्यादा घूमना पसंद करते हैं। ये मैंने क्वालिटी और बैटरी के हिसाब से आपको बता दिया। कौन से ज़्यादा चलते हैं उस चीज़ के बारे में बात करते हैं, और कौन से रिपेयर जल्दी हो सकते हैं। गाइज नेक बैंड जल्दी रिपेयर हो जाते हैं। अगर आप ऐसे इंसान हो जो बहुत चीज़ को बहुत लॉन्ग चलाते हो तो नेक बैंड एक बहुत अच्छी चीज़ हो सकती है, बिकॉज इनको रिपेयर करना बहुत आसान है। ये मैंने सारी रिसर्च कर ली है, मैंने अपने यहाँ के लोकल मार्केट में पूछा है कि भैया जो रिपेयर पर्सन है कि ये वाले जल्दी रिपेयर होते हैं या ये वाले, तो उन्होंने कहा भाई ये जो नेक बैंड है ना ये हम इजीली रिपेयर कर देते हैं। इनकी बैटरी बड़ी होती है क्योंकि इसमें बहुत रूम है। देखो बड़ी बिगर बैटरी बिगर स्पेस में ही हो सकती है, तो यहाँ पर दो दो जगह दी है, काफ़ी स्पेस होती है, बड़ी बैटरी आ जाती है। इनकी जो पीसीबी और वो सब भी होते हैं वो काफ़ी खोलना बहुत आसान होता है, इनकी नहीं होता क्योंकि बहुत छोटे होते हैं, बहुत कॉम्प्लेक्स होते हैं, तो ये ईजिली रिपेयर नहीं होते, ये जल्दी रिपेयर हो जाते हैं। सो ओवरऑल मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर आपको स्टाइल वगैरह चाहिए और एकदम एकदम ट्रू वायरलेस चाहिए तो आप बड्स ले सकते हैं, लेकिन आपको साउंड क्वालिटी चाहिए, लॉन्गर बैटरी मतलब बैटरी लाइफ ज़्यादा चाहिए, लॉन्गर बैटरी लाइफ चाहिए, तो आपको नेक बैंड ले लेना चाहिए। ये एक बेटर ऑप्शन हो सकता है। तो नेक बैंड यहां पर जीत जाता है वैल्यू फॉर मनी में, बैटरी लाइफ में और साउंड क्वालिटी में। तो इस हिसाब से आपको नेक बैंड लेना चाहिए। कंक्लूजन निकल गया। अब और बहुत सारी चीज़ें टोटली डिपेंड करती हैं, अब मैंने आपको बता दिया जो मैंने नोटिस किया या जो मैं मानता हूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और एथिकल HACKING में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज़ के तीन एथिकल HACKING COURSES हैं, आसान भाषा में आपको एथिकल HACKING सिखा देंगे। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and goodbye.